Hello friends, welcome to my channel. आज excel का 11th वाला पार्ट देखेंगे फ्रेंड्स हम। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, और ऐसे ही नए वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को, अपने फैमिली मेम्बर को शेयर ज़रूर करें। आज हम देखने वाले फ्रेंड्स pmt, ppmt और ipmt वाले फार्मूले। ये क्या है कि बैंकिंग सेक्टर में बहुत यूज़फुल फार्मूले हैं, बहुत यूज़ होने वाले फार्मूले हैं। इनका यूज़ हर बैंक में होता ही होता है। जैसे लोन प्रोवाइड करते हैं ना जो बैंक, वो बैंक की किस्त बनाने के लिए को यही वाले फार्मूले यूज़ होते हैं। इनमें क्या होता है कि इंस्टॉलमेंट कैसे बनती है पर मंथ की, वो इंस्टॉलमेंट में कितना प्रिंसिपल जमा होता है और कितना अपना इंटरेस्ट जमा होता है उस मंथ का, तो वो अपन इस वीडियो में सीखेंगे फ्रेंड्स कैसे लगाते हैं। जैसे आप देख सकते हो pmt मतलब ये क्या है, प्रिंसिपल पर मंथ, मतलब ये फर्स्ट मंथ की जो इंस्टॉलमेंट बनती है वो सारे मंथ की कितनी बनेगी, और ये है अपना principal of per month, principal कितना कटा और उसमें से इंटरेस्ट कितना कटा। चलिए फ्रेंड्स कैसे लगाते हैं ये फार्मूला सीखते हैं हम। अपन इस सेल के अंदर जैसे ही सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगाएंगे और pmt जैसे ही लिखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक फार्मूला मिल जाएगा। लेकिन सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पहले pmt सीखेंगे। pmt जैसे ही लिखेंगे यहाँ पे pmt वाला फार्मूला मिल जाएगा। यहाँ डबल क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, ये सबसे पहले बोल रहा है फ्रेंड्स रेट। रेट क्या होता है, कितने परसेंट अमाउंट पे हमको बैंक ने लोन दे रखा है, तो वो होता है रेट, रेट ऑफ परसेंट। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे, रेट वाले कॉलम के सामने जो 8% लिखा है इसको सिलेक्ट करेंगे। और ये क्या है, ये ईयरली परसेंट है, मतलब 1 ईयर में जितने परसेंट का आपको इंटरेस्ट लगेगा वो है। तो इसको हमको पर मंथ की इंस्टॉलमेंट बनानी है, तो इसमें 12 से डिवाइड करना पड़ेगा फ्रेंड्स। इसके बाद कॉमा लगाएंगे, फिर नंबर ऑफ पीरियड सेकंड वाला एन पर लिखा होगा, इसका मतलब होता है नंबर ऑफ पीरियड, कितने टाइम के लिए उसने आपको, बैंक ने आपको लोन दे रखा है। तो जैसे 4 ईयर के लिए दे रखा है, तो हम यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे, आप देख रहे हो टाइम ड्यूरेशन 4 ईयर लिखा है। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ये ईयर में, इसको भी हमको मंथ में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो इसमें 12 से इंटू करना पड़ेगा फ्रेंड्स। समझ रहे हो फ्रेंड्स, ये जो है ये ईयरली वाइज है और हमको पर मंथ की इंस्टॉलमेंट निकालना है, तो हम रेट में 12 से डिवाइड करेंगे और टाइम ड्यूरेशन में 12 से इंटू करेंगे। उसके बाद कॉमा लगाएंगे फ्रेंड्स, और प्रिंसिपल वैल्यू हमारी कितनी है, ये हमारी प्रिंसिपल वैल्यू आ गई, PV हमारी प्रिंसिपल वैल्यू आ गई, ये हमारी 1 लाख रुपीज़ है, ये हमने सिलेक्ट कर लिया फ्रेंड्स। इसके बाद कॉमा लगाना है, 0 लगाना है और ब्रैकेट क्लोज।
ये हमारा फार्मूला लग गया फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। अब ये जो इसमें डॉलर का साइन आ रहा है इसको आप आसानी से हटा सकते हो। डॉलर के साइन पे हम क्लिक करेंगे या मोर अकाउंट पे क्लिक करेंगे, सिम्बॉल्स में जाके यहाँ पे बहुत सारे हिंदी इंडियन रुपीज़ या कोई सा भी सिंबल लगा दो तो ये रुपीज़ वाला सिंबल यहाँ पे आसानी से लग जाएगा। ऐसे कैसे फ्रेंड्स, अभी ये क्या है, हमारी जो इंस्टॉलमेंट बनती है वो है कितनी इंस्टॉलमेंट, 48 इंस्टॉलमेंट बनेगी 2441 रुपीज़ की। तो उसमें से प्रिंसिपल कितना कटेगा फ्रेंड्स, पर मंथ का प्रिंसिपल कितना कटेगा, आइए देखते हैं। इसमें लगेगा ppmt वाला फार्मूला, तो इंटर करेंगे, ppmt लिखेंगे जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फार्मूला मिल जाएगा। इसमें चार चीज़ें होती फ्रेंड्स, इसको ध्यान से समझना। ये pmt तो ईजिली तरीके से समझ में आता है, ppmt में बहुत प्रॉब्लम होती है। पहले आती है रेट की बात। रेट हमारा ये रहा 8%, इसको डिवाइड करना पड़ेगा 12 से। फिर आता है पर, इसमें एक ये नई चीज़ है पर। पर का मतलब होता है किस मंथ के लिए आपको प्रिंसिपल निकालना है। जैसे पहले मंथ के लिए निकालना है तो आप फर्स्ट मंथ लिखो, सेकंड मंथ के लिए निकालना है तो आप सेकंड मंथ लिखो, यहाँ पे वो नंबर लिखना पड़ेगा। जैसे फर्स्ट मंथ के लिए निकालना है तो मैं यहाँ पे 1 लिखता हूँ। इसके बाद कॉमा लगाएंगे, नंबर ऑफ पीरियड ये हमारा 4 ईयर है, इंटू करेंगे इसमें 12 से और कॉमा लगाएंगे, प्रिंसिपल वैल्यू सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और 0 लिखेंगे, ब्रैकेट क्लोज। ये हमारी नेट अमाउंट आ गई। काहे कि प्रिंसिपल फर्स्ट मंथ का कितना कटेगा, 2441 में से प्रिंसिपल कितना कटेगा। अब हम देखते हैं उसमें से इंटरेस्ट कितना कटा है। उसके लिए कौन सा फार्मूला है, ipmt वाला फ्रेंड्स, इंटरेस्ट पर मंथ वाला। ipmt को जैसे ही क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, ये इसमें भी सेम टू सेम वैसे ही प्रोसेस करना है। रेट पहले ले लेंगे, डिवाइड करेंगे 12 से, फिर कॉमा लगाएंगे पर। अब यही भी पूछ रहा है तो हमने अभी फर्स्ट मंथ का निकाल रहे हैं तो इसमें फर्स्ट मंथ यहाँ पे 1 लिख देंगे और जैसे ही कॉमा लगाएंगे नंबर ऑफ पीरियड इंटू 12, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर PV principal value 0 bracket close और इंटर। देख सकते हो फ्रेंड्स, ये हमारी इतना प्रिंसिपल कटेगा और इतना इंटरेस्ट कटेगा। आप चाहो तो इन दोनों को ऐड करके देख लो फ्रेंड्स, आपकी किस्त जो फर्स्ट मंथ की इंस्टॉलमेंट है वो आपको मिल जाएगी। जैसे हम यहाँ पे टोटल लगाते हैं, ये वाला सेल प्लस ये वाला सेल, देख सकते हो फ्रेंड्स मैच करके आपकी जो किस्त है वो इतनी बनी। अब अपन पाँचवें मंथ का निकालते हैं फ्रेंड्स, आप 2 3 4 ये सब निकाल के देखना, सेम इंस्टॉलमेंट बनेगी फ्रेंड्स। तो हम पाँचवें मंथ का प्रिंसिपल और उसकी इंटरेस्ट देखते हैं कितना आता है। इक्वल टू pmt rate लिया डिवाइड बाई 12। अब पाँचवें मंथ के लिए निकालेंगे तो यहाँ 5 लिखेंगे फ्रेंड्स। फिर number of period into 12, principal value 0 and close. अब देखो ये फिफ्थ मंथ में ये हमारा चेंज हो गया है, प्रिंसिपल ज़्यादा कटने लग गया है। अब इंटरेस्ट देखते हैं कितना कटता है। ipmt rate कितना है ये divide by 12, number of period नहीं, पहले पर मंथ कॉमा लगाएंगे और पर मतलब फिफ्थ मंथ के लिए निकालना है तो fifth month and number of period कितना है 4 year into 12, principal value और 0, एग्जैक्ट मैच एंड ओके। ये देखो फ्रेंड्स हमारा इंटरेस्ट कम कटने लग गया है। अब इन दोनों का मतलब टोटल करोगे तो आपको यही वैल्यू मिलेगी फ्रेंड्स जो आपकी पर मंथ की इंस्टॉलमेंट मिली है, जैसा आप चेक कर सकते हो। इक्वल टू ये प्लस, देख लो फ्रेंड्स आपकी सारी इंस्टॉलमेंट सेम आएगी। तो ऐसे आप आसानी से किस्त, आपकी इंस्टॉलमेंट जो लोन की किस्त है वो निकाल सकते हो और आप देख सकते हो कि कितना इंटरेस्ट कटा है और कितना प्रिंसिपल कट रहा है। ऐसे ही आप बैंकिंग सेक्टर में जितनी जगह भी काम करोगे ये फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं। तो प्लीज़ इसको रिवाइज़ करके अच्छे से देखें और अच्छे से चलाना सीखें। ऐसे ही नए वीडियो देखने के लिए please like and subscribe my channel. Thanks for watching. Bye, take care.